आप सब लोगों को हमारे YouTube channel knowledge दुनिया में स्वागत है। इस वीडियो में हम 10 महत्वपूर्ण इतिहास के प्रश्न के बारे में जानेंगे जो आपके परीक्षा में आ सकता है। ये रहा पार्ट वन, तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। ये रहा पहला सवाल, नंद वंश का पहला शासक का नाम क्या था? इसका चार ऑप्शन है A Devananda, B Mahapadmananda, C Rajananda या डी किशोरनंद। अगर आप लोग सोचना चाहते हो तो वीडियो पॉज करके आप सोच सकते हो, उसके बाद अपना उत्तर चेक कर सकते हो। इसका उत्तर है बी महापद्मनंद। तो नंद वंश का पहला शासक का नाम था महापद्मनंद। ये रहा दूसरा सवाल, जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर को मोक्ष किस राज्य में मिला था? इसका ऑप्शन है A Madhya Pradesh, B Bihar, C Uttar Pradesh या डी ओडिशा। इसका उत्तर है बी बिहार। तो जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर को मोक्ष बिहार राज्य में मिला था। ये रहा तीसरा सवाल, प्रसिद्ध शासक अलेक्जेंडर द ग्रेट का जन्म किस देश में हुआ था? इसका ऑप्शन है A France, B Greece, C Germany या डी भारत। इसका उत्तर है बी ग्रीस। तो प्रसिद्ध शासक अलेक्जेंडर द ग्रेट का जन्म ग्रीस देश में हुआ था। ये रहा चौथा सवाल, प्रसिद्ध कलिंग युद्ध कौन से राज्य में हुआ था? इसका ऑप्शन है A Gujarat, B Odisha, C Maharashtra या डी गोवा। इसका उत्तर है बी ओडिशा। तो प्रसिद्ध कलिंग युद्ध ओडिशा राज्य में हुआ था। ये रहा पांचवा सवाल, मौर्य सम्राट अशोक का मृत्यु किस साल हुआ था? इसका ऑप्शन है ए 210 बीसी, बी 220 बीसी, सी 232 बीसी या डी 242 बीसी। इसका उत्तर है सी 232 बीसी। तो मौर्य सम्राट अशोक का मृत्यु साल 232 बीसी में हुआ था। आप लोगों का ऑनलाइन टेस्ट कैसा चल रहा है? अगर आपने अभी तक पांच में से पांच का सही जवाब दिए हो तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशन, और अगर आपसे कोई गलती हो गई है तो फिर भी कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि आप बहुत कुछ नया चीज जान रहे हो। ये रहा छठा सवाल, प्रथम पानीपत युद्ध किस साल लड़ा गया था? इसका ऑप्शन है ए 1290, बी 1426, सी 1526 या डी 1626। इसका उत्तर है सी 1526। तो प्रथम पानीपत युद्ध साल 1526 में लड़ा गया था। ये रहा सातवां सवाल, बाबर का मृत्यु किस साल हुआ था?
इसका ऑप्शन है ए 1430, बी 1530, सी 1540 या डी 1630। इसका उत्तर है बी 1530। तो बाबर का मृत्यु साल 1530 में हुआ था। ये रहा आठवां सवाल, अलेक्जेंडर द ग्रेट को और किस नाम से जाना जाता था? इसका ऑप्शन है ए महान व्यक्ति, बी राजराजेश्वरी, सी सिकंदर या डी अलेक्जी। इसका उत्तर है सी सिकंदर। तो अलेक्जेंडर द ग्रेट को सिकंदर के नाम से जाना जाता था। ये रहा नौवां सवाल, नंद वंश के आखिरी शासक का नाम क्या था? इसका ऑप्शन है A Mahapadmananda, B Gajananda, C Dhanananda या डी राजानंद। इसका उत्तर है सी धनानंद। तो नंद वंश के आखिरी शासक का नाम था धनानंद। ये रहा दसवां सवाल और आखिरी सवाल इस ऑनलाइन टेस्ट का। भारत का राजधानी यानी कैपिटल दिल्ली से पहले कहां पर था? इसका ऑप्शन है A Mumbai, B Pune, C Kolkata या डी नागपुर। इसका उत्तर है सी कोलकाता। तो भारत का राजधानी यानी कैपिटल दिल्ली से पहले कोलकाता में था। आप लोगों को ये ऑनलाइन टेस्ट कैसा लगा और आप ये 10 सवाल में से कितने का सही जवाब दिए हो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।